कि वह सेंसर क्या है और प्रॉक्सीमेटी सेंसर क्या है 새벽 दोक को अब दिड् глуб कर ना होता है जो किसी भी भौतिक दिक बस्तव को अपने सामने आने पर इलेक्ट्रिक सिगनल देता है इसकर यह हमारा प्रॉक्सिमीटी सेंसर है यह तो हो गए सेंसर के बारे में कि सेंसर क्या करता है जब भी सेंसर के सामने कोई चीज आती है जैसे जिस टाइब का भी सेंसर है जैसे प्रॉक्सिमीटी सेंसर में इंडक्टिव सेंस इंडक्टिव ख्रीक टिधी तोसके सामने मेटल अगर आता है जूश कोई बीचीज आती है तो वह सेंस करता है और सिगनल देता है इसी डाइन जैजरी फ्रोक्सिमेटी सेंसर पिएनपी और एंपिंकन कैंद इसके लिए यह आप कमेंट कर ओक्रैंश करूप यह नेक्स्ट वीडियो वाना होगा है यह रहा प्रोक्सिमिटी सेंसर यह सेंसर रहता है यह इसके सामने क्या होता है मैगनेटिक फिल्ड जनुरेट करता है वन्दब जितनी देता है जैसे इसका साइज आता है मॉडूल के इसाप से आता है जैसे 10M की रेंज 20M की रेंज जितनी भी रेंज रहती है उस रेंज में अगर कोई भी मैटल का पार्ट आता है यह डिटेक्ट करता है डिटेक्ट करने के पद यहां एक LED रहती है वो LED यह जाती है जिससे हमने हमें फिजिकली पता लग जाता है कि की इसेंसर डिटेक्ट कर रहा है दूर से देखने पर लिए इसमें 3 वाय रहते हैं ब्राउन, ब्लेक ब्लेक और ब्लू ब्राउन अपना पॉसिटिव रहता है ब्लू निगेटिव रहता है इसमें हम सपलाई देते हैं पोजिटिव ब्राउन में, बुलू में निगेटिव और ब्लेक से आउटपुट ले लेते हैं पी अगर रहता है तो आउटपुट में पोजिटिव देता है अगर रहता है तो आउटपुट में नेगेटिव देता है इस black को output को हम use कर सकते हैं कोई भी चीज चला सकते हैं जैसे relay operate करा सकते हैं PLC में input इसका ले सकते हैं या conductor अगरा कुछ भी operate कोई विलोड दे सकते हैं लेकिन वो load ज्यादा नहीं होना चाहिए इसके इसाब से जो विलोड रहता है वो sensor पे लिखा रहता है अब जानते है types of proximity proximity sensor कई प्रकार क्या होते है inductive proximity, capacitive proximity, ultrasonic proximity, magnetic proximity, optical proximity, photoelectric proximity अगर इनके बारे में डीटेल से जालना है तो आप comment box में comment किजिए और मैं एक एक sensor पे एक एक वीडियो बराद होगा जिससे आपको डीटेल में पता लग जाएगी कौन से sensor कैसे काम करता है